नमस्कार, आज मैं आपको एक नई तरह की chutney बनाना बता रही हूँ। और आप वैसे सिंपल chutney खा खा के बोर हो गए होंगे, तो देखिए मैं नई तरह की आपको chutney बता रही हूँ। ये आपको खाने में बहुत ही अच्छी लगेगी। आप इसे डोसा, इडली, पराठे या पानी के हाथ की रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए इसके लिए हमें किन सामानों की ज़रूरत पड़ती है बताती हूँ। ये मैंने मूँगफली ली है जो कि मैंने पानी में फुला ली थी, और ये मैंने हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च मैंने 4 ली हैं। और ये 2 मैंने कच्चे आम जो आते हैं उनकी छील कर उनकी आम ली हैं। और ये कुछ पत्ते पुदीना के, आप पुदीना ना हो तो हरा धनिया भी ले सकते हैं। और ये नारियल है जो कि ताज़ नारियल है, नहीं तो आप सूखा नारियल भी ले सकते हैं। सूखा नारियल लें तो आप उसे पानी में फुला कर रख लें। और थोड़ा सा मैं जीरा ले रही हूँ और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। चलिए हम chutney बनाना शुरू करते हैं। अब ये सारे सामान हम इसमें मिक्स कर देंगे। जार में डालकर हमें अच्छी तरह से chutney को पीसना है। और वाकई में ये chutney बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए मैंने हरी मिर्च और ये सारी चीज़ें डाल दी हैं। और हम इसमें बीच में जीरा डालेंगे क्योंकि जीरा को पीसने में टाइम काफ़ी लगेगा, बाकी का तो हमारा सब अच्छी तरह से पिस जाएगा। और ये सब हमने धोकर यूज़ किया है सामान। और चाहें तो आप इसके मूंगफली के छिक्कल छुड़ा सकते हैं, नहीं तो ये ऐसे भी पीस सकते हैं, जैसे आपको अच्छा लगे आप ऐसे पीस लीजिए। अब इसे हम अच्छी तरह से पीसेंगे। इसमें थोड़ा सा चाहें तो पानी भी डालना है तो इसमें हम पानी डाल सकते हैं, क्योंकि पानी डालने में थोड़ा सा अच्छी तरह से पिसेगी। पानी हमें इसमें और भी मिक्स करना है, तो पहले हमें इसे अच्छी तरह से इस तरह से ये chutney को पीस लेना है। देखिए अब हम इसे देखते हैं कहीं ये chutney हमारी अच्छी तरह से पिसी है या नहीं। देखिए अब थोड़ी दरदरी सी है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए और पीसेंगे। और देखिए कलर और ये कितनी अच्छी हमारी पीस कर तैयार है। हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। देखिए अब इसे हम अच्छी तरह से थोड़ी देर और पीसेंगे। देखिए हमारी chutney पीसकर तैयार है और एकदम फूल फूल के अच्छी भी लग रही है। आप इसे इडली के साथ खाइए, इडली फ्राई करके खाएं तो बहुत अच्छी लगती है ये chutney, और डोसे के साथ भी अच्छी लगती है। और नहीं तो आप ऐसे भी इसे खाने के साथ में रोज़ सर्व कर सकते हैं। है ना एक तरह की अलग सी chutney, बहुत ही टेस्टी बनती है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे कि आपको आने वाली नई नई रेसिपियों की जानकारी मिले। और फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप आनंद उठाइए इसको स्पाइसी मज़ेदार chutney का।